नमस्कार, The Wire Bulletin में एक बार फिर आपका स्वागत है। मैं ऋतु तोमर और हमेशा की तरह शुरुआत सुर्खियों से। जम्मू कश्मीर से हटाया गया अनुच्छेद 370, राष्ट्रपति कोविंद ने जारी किया आदेश, जम्मू कश्मीर में लागू होगा भारत का संविधान। कांग्रेस ने कहा भारत सरकार ने देश का सिर काटा, भारत से गद्दारी की। पाकिस्तान ने अनुच्छेद 370 हटाने पर कहा कश्मीर पर एकतरफा फैसले से विवाद नहीं सुलझेगा। और सुप्रीम कोर्ट ने कहा उन्नाव बलात्कार पीड़िता को इलाज के लिए दिल्ली एम्स लाया जाए। और अब खबरें विस्तार से। केंद्र सरकार ने जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 हटा दिया है। यह अनुच्छेद राज्य को विशेष दर्जा देता है। सरकार ने राष्ट्रपति की मंजूरी के साथ अधिसूचना जारी की और सदन में इससे जुड़ा संकल्प भी पेश किया। इसके साथ ही जम्मू कश्मीर के दो केंद्र शासित प्रदेशों में बांटने का भी फैसला हुआ है। पहला केंद्र शासित प्रदेश होगा जम्मू और कश्मीर, जिसमें एक विधानसभा भी होगी, यानी ये दिल्ली की तर्ज पर होगा, लेकिन इसमें राज्यपाल की जगह लेफ्टिनेंट गवर्नर होगा। दूसरा केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख होगा, जिसमें कोई विधानसभा नहीं होगी। केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah ने आज सदन को संबोधित करते हुए कहा कि अनुच्छेद 370 का सिर्फ एक खंड बचा रहेगा, बाकी सारे खंड समाप्त हो जाएंगे। जम्मू कश्मीर के श्रीनगर में धारा 144 लग, लगाने के बाद ये फैसला लिया गया। संविधान का अनुच्छेद 370 एक अस्थायी प्रावधान है जो जम्मू और कश्मीर को विशेष स्वायत्त दर्जा देता है। अनुच्छेद 370 के अलावा अनुच्छेद 35 ए को भी खत्म करने का प्रावधान यानी प्रस्ताव जो है वो पेश किया गया। Amit Shah ने कहा कि आंतरिक सुरक्षा के कारण ये फैसला लिया गया है। सरकार के इस बिल को BSP, बीजेडी, Shivsena, आम आदमी पार्टी और एआईएडीएमके ने समर्थन दिया है। वहीं राज्य की पूर्व मुख्यमंत्री और पीडीपी प्रमुख महबूबा मुफ्ती ने कहा कि भारत अपना वादा पूरा करने में नाकामयाब रहा है। रविवार देर रात से नजरबंद मुफ्ती ने धारा 370 को हटाए जाने को गैरकानूनी बताते हुए कहा कि आज का दिन भारत के इतिहास में सबसे काला दिन है। उन्होंने कहा कि भारत सरकार द्वारा एक तरफा तौर पर अनुच्छेद 370 को हटाना गैरकानूनी है। इससे जम्मू कश्मीर में भारत कब्जा करने वाली ताकत बन जाएगा। मुफ्ती ने आरोप लगाया कि मोदी सरकार लोगों को आतंकित करके कश्मीर पर अधिकार चाहती है। वहीं राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री उमर अब्दुल्ला ने भी भारत सरकार के इस एकतरफा और चौंकाने वाले फैसले को जम्मू कश्मीर के लोगों के साथ हुए उस विश्वास के साथ धोखा बताया जिसे राज्य ने उन्नीस सौ सैंतालीस में जताया था। उन्होंने कहा कि अनुच्छेद अनुच्छेद 370 और 35 ए को खत्म किए जाने का फैसला मौलिक सवाल खड़ा करता है, क्योंकि जम्मू कश्मीर कुछ शर्तों के साथ भारत में शामिल हुआ था। ये एक तरफा, गैरकानूनी और असंवैधानिक है और नेशनल कॉन्फ्रेंस इसे चुनौती देगी। हम आपको बता दें कि इससे पहले रविवार आधी रात को उमर अब्दुल्ला और महबूबा मुफ्ती सहित जम्मू कश्मीर के कई प्रमुख नेताओं को नज़रबंद कर दिया गया था। साथ ही घाटी में मोबाइल इंटरनेट सेवाएं जो हैं अस्थायी रूप से रोक दी गई हैं। पुलिस अधिकारियों और जिला मजिस्ट्रेटों को सैटेलाइट फोन दिए गए हैं। स्कूल कॉलेज बंद कर दिए गए हैं। श्रीनगर में अगले आदेश तक धारा 144 लागू हो गई है, जबकि जम्मू में कर्फ्यू लगा दिया गया है। केंद्र सरकार ने कश्मीर मसले को लेकर कई राज्यों के लिए अलर्ट जारी किया है। उत्तर प्रदेश को हाई अलर्ट पर रखा गया है। सरकार ने सुरक्षा के मुद्दे पर राज्यों के लिए एडवाइजरी जारी की है। कश्मीर से जुड़ी ये एडवाइजरी सभी राज्यों पर लागू होगी। कश्मीर मसले पर कांग्रेस ने Rajyasabha में स्थगन प्रस्ताव भी स्थगन प्रस्ताव का भी नोटिस दिया है।
अब बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। राष्ट्रपति Ramnath Kovind ने सोमवार को जम्मू कश्मीर में भारत का संविधान लागू करने का आदेश दिया है। राष्ट्रपति ने जम्मू कश्मीर सरकार से संबंधित संविधान आदेश 2019 जारी किया। ये आदेश राज्य में भारत का संविधान लागू करने का प्रावधान करता है। ये आदेश तत्काल प्रभाव से लागू किया गया। आपको बता दें कि जम्मू कश्मीर में लागू आदेश उन्नीस सौ चौवन का स्थान लेगा। इसमें कहा गया है कि संविधान के सभी प्रावधान जम्मू कश्मीर राज्य में लागू होंगे। सरकार ने कहा कि राष्ट्रपति ने संविधान के अनुच्छेद तीन सौ सड़सठ में उपबंध चार जोड़ा है, जिसमें चार बदलाव किए गए हैं। इसमें कहा गया है कि संविधान या इसके उपबंधों के निर्देशों को राज्य के संबंध में संविधान या उसके उपबंधों को लागू करने का निर्देश माना जाएगा। बदलाव में ये भी कहा गया है कि जिस व्यक्ति को राज्य की विधानसभा की सिफारिश पर राष्ट्रपति द्वारा जम्मू एवं कश्मीर के सदर रियासत के रूप में स्थानिक रूप से मान्यता दी गई है, उनके लिए निर्देशों को जम्मू कश्मीर के राज्यपाल के लिए निर्देश माना जाएगा। अब बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। जम्मू कश्मीर से संविधान का अनुच्छेद 370 हटाने और राज्य को दो केंद्र शासित प्रदेशों में विभाजित करने के केंद्र सरकार के कदम की आलोचना करते हुए कांग्रेस ने सोमवार को कहा कि भाजपा की सरकार ने देश का सिर काट दिया है और ये भारत के साथ गद्दारी है। Rajyasabha में नेता प्रतिपक्ष कांग्रेस के वरिष्ठ नेता Gulam Nabi Azad ने यह भी कहा कि सरकार ने चीन और पाकिस्तान की सीमा से लगे संवेदनशील राज्य के साथ खिलवाड़ किया है, जिसका उनकी पार्टी और दूसरे विपक्षी दल विरोध करेंगे। उन्होंने कहा कि जम्मू कश्मीर जैसे सीमावर्ती राज्य में वहां की जनता को साथ लिए बिना सिर्फ सेना की बदौलत दुश्मन से नहीं लड़ा जा सकता। आजाद ने कहा कि 1927 के बाद ऐसी अनहोनी संसद के द्वारा की जा रही है। जम्मू कश्मीर को भारत के साथ बनाए रखने के लिए लाखों लोगों ने कुर्बानी दी है। जब भी आतंकवाद हुआ उसका मुकाबला जम्मू कश्मीर की जनता, वहां की पार्टियों और हमारे सुरक्षा बलों ने किया। अनुच्छेद 370 ने जम्मू कश्मीर को एक सूत्र में बांध कर रखा था, लेकिन भाजपा की सरकार ने सत्ता के नशे में और वोट हासिल करने के लिए राजनीति, संस्कृति और भूगोल से भिन्न तरह के इस राज्य जम्मू कश्मीर में एक झटके में चीज़ों को ख़त्म कर दिया है। ये हिंदुस्तान की तारीख में काले शब्दों में लिखा जाएगा। उन्होंने साथ में ये भी कहा कि इनको पता नहीं कि एक तरफ चीन की सीमा, एक तरफ पाकिस्तान सीमा और एक तरफ पीओके की सीमा है। ऐसे में भाजपा सरकार ने इस तरह से राज्य के साथ खिलवाड़ करके देश के साथ गद्दारी करने का काम किया है। उन्होंने कहा कि किसी सीमावर्ती राज्य में सिर्फ फौज की बदौलत दुश्मन को नहीं रोक सकते, इसके लिए स्थानीय लोगों का विश्वास होना चाहिए। भाजपा सरकार ने आज हमारे देश का सिर काट लिया है। भाजपा की सरकार ने भारत को बिना सिर का बना दिया है। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता ने कहा कि सभी धर्मनिरपेक्ष पार्टियां मिलकर लड़ेंगी और जम्मू कश्मीर के लोगों के साथ खड़ी हैं। उन्होंने कहा कि पहले विपक्ष कुछ बोलता था तो Rajyasabha और लोकसभा के चैनल दिखाते थे, लेकिन आज सुबह से कांग्रेस, तृणमूल कांग्रेस, माकपा, भाकपा, द्रमुक, समाजवादी पार्टी और कई अन्य दलों के आसन के पास धरने पर बैठे हैं, जिसे नहीं दिखाया जा रहा है।
अब बढ़ते हैं बुलेटिन की अगली खबर की तरफ। गृह मंत्री Amit Shah द्वारा जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 के पहले खंड को छोड़कर अन्य सभी प्रावधानों को खत्म किए जाने के प्रस्ताव पर पाकिस्तान की तरफ से भी बयान आया है। खबरों के मुताबिक पाकिस्तान के विदेश मंत्रालय ने कहा है कि भारत अधिकृत जम्मू कश्मीर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर माना गया एक विवादित क्षेत्र है। भारत सरकार द्वारा उठाया गया एक तरफा कदम इस विवादित स्थिति को बदल नहीं सकता। इसी बयान में आगे कहा गया कि अनुच्छेद 370 हटाने का फैसला पाकिस्तान और जम्मू कश्मीर के लोगों को कभी स्वीकार्य नहीं होगा। भारत सरकार के इस असंवैधानिक कदम से मुकाबला करने के लिए हम हर संभावित विकल्प अपनाएंगे। इससे पहले गृह मंत्री Amit Shah ने सदन में अनुच्छेद 370 के पहले खंड को छोड़कर इसके दूसरे सभी प्रावधानों को निरस्त किए जाने संबंधी प्रस्ताव रखा था। तब उन्होंने ये भी कहा था कि इस धारा से राज्य के लोगों के बजाय वहां के चुनिंदा परिवारों को ही लाभ पहुंचा है। और अब बुलेटिन की आखिरी खबर। सुप्रीम कोर्ट ने लखनऊ के केजीएमसी अस्पताल में भर्ती उन्नाव की बलात्कार पीड़िता को बेहतर इलाज के लिए विमान से दिल्ली के AIIMS में लाकर भर्ती करने का आदेश दिया है। बलात्कार पीड़िता पिछले सप्ताह कार और ट्रक की टक्कर में बुरी तरीके से घायल हो गई थी। पीड़ित परिवार की ओर से पेश वकील ने जस्टिस दीपक गुप्ता और अनिरुद्ध बोस की पीठ से कहा है कि पीड़िता की मां चाहती है कि उनकी बेटी को बेहतर इलाज के लिए दिल्ली के AIIMS में शिफ्ट किया जाए, क्योंकि उसकी हालत अब भी नाजुक बनी हुई है। इसके बाद पीठ ने पीड़िता को पीड़िता का संज्ञान लेते हुए उसे किंग जॉर्ज मेडिकल कॉलेज से AIIMS शिफ्ट करने का आदेश दिया। इससे पहले सोमवार को ही केजीएमयू ने पीड़िता और उनके वकील का मेडिकल बुलेटिन जारी कर बताया कि दोनों की हालत गंभीर है लेकिन स्थिर है। डॉक्टरों के अनुसार पीड़िता 9 दिन बाद होश में आई है, लेकिन पीड़िता और वकील दोनों की हालत अब भी खतरे से बाहर नहीं है। हालांकि पीड़िता की हालत में मामूली सुधार हुआ है और वे उसके हालात पर पैनी नजर रखे हुए हैं, जबकि वकील अब भी कोमा में हैं। उन्होंने बताया कि पीड़िता को वेंटिलेटर से हटाने पर विचार किया जा रहा है, जबकि वकील को पहले से ही पहले वेंटिलेटर से हटा लिया गया था। हालांकि दोनों की हालत अब भी खतरे से बाहर नहीं है। केजीएमयू के ट्रॉमा सेंटर के प्रभारी डॉक्टर संदीप तिवारी ने सोमवार को बताया कि पीड़िता की हालत में सुधार हो रहा है, अब वो हमें देख और सुन पा रही है और हमारी बातों को समझ पा रही है। भाजपा से निष्कासित विधायक Kuldeep Singh Sengar पर आरोप है कि 2017 में उसने पीड़िता के साथ बलात्कार किया था। इस मामले में विधायक फिलहाल जेल में है। पिछले सप्ताह रायबरेली के पास पीड़ित महिला पीड़ित लड़की की कार को एक ट्रक ने टक्कर मार दी थी। इस टक्कर में महिला की चाची और मौसी की मौत हो गई थी, जबकि वो और उनके वकील गंभीर रूप से घायल हो गए थे। आज बुलेटिन में सिर्फ इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप The Wire की हिंदी, अंग्रेजी, उर्दू और मराठी वेबसाइटों से जुड़े रहें। तब तक के लिए शुक्रिया, नमस्कार।
The Wire के और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। स्वतंत्र पत्रकारिता की आर्थिक मदद करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाएं और अपनी राशि चुनें।